नमस्कार दोस्तों मैं विवेक वर्मा सच है ना हारोगे नहीं तो सीखोगे कैसे और सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे तो दोस्तों कभी हारने से नहीं डरना चाहिए कभी असफलता से नहीं डरना चाहिए और वैसे ही कभी सीखने से भी पीछे नहीं हटना चाहिए तो उमीद है कि आप लोग biological classification के सारे questions solve कर लिये होंगे और अब देखिए जो मैंने आप लोगों का NEET exam के लिए revision का जो एक schedule बनाये था उस schedule के हिसाब से आज के date में cell cycle and cell division discuss करना था तो मैं अब same schedule follow करूँगा अगर बीच में जो 2-3-4 chapter छूटे हैं उसको last में मैं cover करूँगा तो आप लोगों से please ये request है कि आप लोग उस schedule को proper follow करेंगे अप और उसी schedule के हिसाब से आप अपनी पढ़ाई सुरू कर दीजिए और daily एक एक chapter कम से कम हम लोग खतम करेंगे जो भी मैंने schedule आपको दिया था अगर आप कहेंगे तो मैं schedule आपको फिर से दे दूँगा ठीक है और एक बात मैं कहें देना चाहता हूँ कि देखिए आप लोग बड़े मेहनत से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो आप लोग जरूर questions को देखें, solve करें और revision करें मतलब अपने समय को सार्थक तरीके से इस्तमाल करें और अच्छी बात है कि अभी आप घर पे हैं, कहीं जाना भी नहीं है तो आप maximum time अपने पढ़ाई पे दें ये अलग बात है कि need का exam तल गया है लेकिन हो सकता है, iswar ने आपको एक मौका दिया हो कि आप इस समय को अरच्छे से utilize करके अपना selection ensure कर सके और हाँ, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों, वो लोग जरूर चैनल को subscribe करने और मुझे comment देके at least मुझे क्या और इसमें सुधार करना चाहिए या क्या doubts आपके हैं, वो सारे doubts आप लोग comments के द्वारा पूछ सकते हैं, जिससे मैं इन चीजों को और improve कर सकूँ ठीक है दोस्तों, चलिए हम लोग नया chapter cell cycle and cell division सुरू करेंगे, जो कि class 11th का chapter number 10 है, ठीक है अगर NEET के exam के point of view से देखें हम लोग तो NEET के exam में इस chapter से एक या दो question लगबग हर साल होता है मतलब minimum एक question और दो question तो दो question का potential है, ये chapter आसान है, बहुत बड़ा भी नहीं है जिसको आसानी से किया जा सकता है, ठीक है तो ये एक scoring chapter हो सकता है, मतलब कम मेहनत में आप एक या दो question बड़े आसानी से सही कर सकते है ठीक है, चलिए, तो as usual आप लोग सभी लोग NCRT की books जल्दी से आप लोग ले लीजिए अपने सामने, जिससे हम लोग NCRT को follow करते हुए इनके questions को solve करेंगे ठीक है, चलिए, हम लोग सुरू करते हैं पहले question से, आपके सामने पहला question स्क्रीन पे है, देखिए आपके सामने जो पहला question है, वो है which of the following options gives the correct sequence of events during mitosis, यानि mitosis के दवरान basically पूछ रहा है कि कौन सा correct sequence है events का, ठीक है, तो देखिए cell division basically दो type का होता है, mitosis और meiosis, mitosis को हम equatorial division या equational division बोलते हैं, जहां ploidy में कोई change नहीं होता है, यानि अगर young haploid cell है, तो उससे दो haploid cell बनते हैं, ploidy में कोई change नहीं होता है, और similarly अगर आपका कोई diploid cell हैमा लिजे, parent cell, तो mitosis के बाद एक diploid cell से दो diploid daughter cell बनते हैं, यानि ploidy में कोई change नहीं है, इसलिए हम इसे equatorial division या equational division कहते हैं, ठीक है, तो mitosis में sequences पूछ रहा है events का, कि क्या-क्या होता है, तो वैसे देखा जाए, तो mitosis में, आप देखिए यहाँ एक-एक option हम लोग ध्यान देंगे, पहला option है, condensation, यानि क्रोमोजोम्स का condensation होता है, जब replication हो गया तो उसके बाद क्रोमोजोम्स का condensation, उसके बाद nuclear membrane disassembly, मतलब nuclear membrane disappear होता है, फिर arrangement at equator, जो क्रोमोजोम्स है, equator पे आते हैं, फिर centromere का division होता है, और फिर centromere के division के साथ segregation और segregation के साथ finally telophage, देखिए दोस्तों, यही आपका सही option है, यानि सबसे पहले जो yes phase में DNA का replication हुआ, replication के बाद, अब जो क्रोमोजोम्स इस तरह से थे समझेए, वो क्रोमोजोम आफ्टर replication, एक क्रोमोजोम पे दो chromatids हो जाएंगे, एक क्रोमोजोम पे दो chromatids हो जाएंगे, तो इस दो chromatids वाले क्रोमोजोम को बनाने के लिए condensation करना होगा पहला काम, और condensation के बाद जब यह क्रोमोजोम के form में आगया, तो nuclear membrane को गायब करना होगा, तब ही क्रोमोजोम का बटवारा हो पाएगा, तो nuclear membrane disappear होगा, उसके बाद arrangement at equator, उसके बाद जो यह क्रोमोजोम हैं, यह क्रोमोजोम इस तरीके से equator पे arrange होंगे, और spindle fiber जो है, वो spindle fiber दोनों तरफ इस तरीके से क्रोमोजोम को, इसके यह देखे, centromere divide होगया, यह दोनों पोल पे चला गया, कुछ इस तरीके से process होता है, त्यावनी centromere जो है, वो divide कर गया है, यहाँ देखे centromere क्या है, यहाँ centromere एक साथ है, अब यहाँ देखे, दो centromere होगया, याणि centromere का division होगया, और उसके बाद, अब तीलो फेज में ये एक nucleus में एक क्रोमोजोम हो गया और दूसरे nucleus में दूसरा क्रोमोजोम हो गया यानि पहला जो sequence है वो बिलकुल सही है ठीक है चलिए next question की बात हम लोग करेंगे next question है आपका anaphase promoting complex यानि जिसे हम APC कहते हैं is a protein degradation machinery necessary for proper mitosis of animal cell if APC यानि anaphase promoting complex is defective अगर ये defective हो जाए human cell में तो which of the following expected to occur यानि देखें अगर तो anaphase अगर ना हो तो इन में से क्या होगा ठीक है तो इसके लिए आपको ये समझना है कि anaphase के दौरान क्या होता है तो basically anaphase के दौरान देखें क्या होता है अभी मैंने आपको बताया कि ये anaphase के दौरान जो metafasic plate पे ये देखें chromosome जिसमें एक centromere और दो chromatids हैं ठीक है अब ये metafasic plate पे आते हैं metafasic plate पे इसके kinetocore से ये spindle fiber attach हो गया अब ये spindle fiber क्या करेगा ये आपका metafasic plate है अब दोनों तरफ से यहां से ये इसे खींच रहा है और इधर इस तरफ से ये खींच रहा है जब खींचेगा तो ये जो chromosome है इस chromosome की splitting हो जाएगी अभी मैंने इसके पहले वाले में देखिए बताया था इस तरीके से इस की splitting हो जाएगी तो इस splitting में देखिए क्या होगा ये जो chromosome एक chromosome था जिसमें दो chromatid था अब वो एक chromosome डिवाइड हो जाएगा दो chromosome ठीक है और हर एक chromosome में अब सिर्फ एक chromatid होगा तो ये आपका basically एनाफेज के दोरान होता है ठीक है ये आपका एनाफेज के दोरान होता है ठीक है तो अब अगर एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्पलेक्स मालिजे किसी कान से डिग्रेड हो जाए तो ये जो separation है ये जो centromere का separation हो गया लेकिन अगर spindle breakdown कर जाए तो ये सारे के सारे जो chromozooms है ये सारे के सारे chromozooms equal distribution नहीं होगा तो चलिए option देखते हैं हम लोग क्या क्या option में दिया हुआ है तो पहला option दिया हुआ है chromosome will be fragmented मतलब chromosome टुकडों में हो जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं है chromosome will not segregate भाई spindle fiber segregation का काम कर रहा था ना उसको segregate करके अलग-अलग पोल पे ले जा रहा था तो यही segregation वाला काम जो बटवारे का काम है वो रुख जाएगा वो नहीं होगा फिर भी हम बाकी option देख लेते हैं recombination of chromosome तो कोई recombination नहीं होता है chromosome will not condense तो condensation से भी इसका कोई मतलब नहीं है तो आपका दूसरा option सही हो जाएगा ठीक है चलिए next question आपके सामने है during cell growth DNA synthesis takes place DNA की synthesis कब होती है यह पूछ रहा है ठीक है तो basically आप अगर cell को divide करते हुए उसके cell cycle को अगर बनाएं तो किसी भी cell में जो एक cyclic event होता है उसके division का उसी को हम कहते है cell cycle जिसमें basically सबसे पहले होता है G1 phase G1 phase के बाद आता है yes phase ठीक है yes phase के बाद आता है G2 phase और G2 phase के बाद आता है yum phase ठीक है और yum phase के बाद वापस G1 phase आता है ठीक है ये अपका complete cell cycle है और इस complete cell cycle में अगर आप ध्यान दें आप तो यहाँ आपको एक चीज दिख रहा होगा कि G1, G2 और ये जो yes phase है इस सब को मिला के हम क्या बोलते हैं इस सब को मिला के हम बोलते हैं interface क्या बोलते हैं इस से बोलते हैं interface ठीक है जबकि ये जो बाकी बचा हुआ हिस्सा है देखिए ये इसे हम बोलते हैं yum phase इसे हम क्या बोलते हैं yum phase तो किसी भी cell cycle में जो ये interface है ये maximum contribute कर रहा देखिए आपके सामने दिख रहा है ये interface maximum contribute कर रहा है जो total cell cycle का 95% contribute करता है यानि बाकी जो 5% बचा वो 5% yum phase होता है ठीक है तो ये जो interface है इस interface में ही DNA की synthesis होती है और वो DNA की synthesis होती है yes phase में जिसका नाम भी synthetic phase या synthesis phase है ठीक है तो इसका answer देखिए क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा during cell growth DNA synthesis occurs या takes place on yes phase ठीक है चलिए next question हम लोग देखेंगे next question आपके सामने screen पे है when cell has stalled when sen has stalled DNA replication 4 which checkpoint should be predominantly activated when cell has stalled DNA replication 4 which checkpoint should be predominantly activated तो यहां पे देखिए यह पूछ रहा है कि DNA replication 4 जो है वो यह यह एक तरह से DNA replication अगर हो गया है तो अगर G2 checkpoint काम करता है क्या काम करता है G2 checkpoint काम करता है ठीक है चलिए हम लोग अब next question की बात करेंगे next question आपके सामने है कि match the stages of meiosis in column 1 to their characteristic feature in column 2 and select the correct options using the code given below अब आपको देखिए meiosis की बात करा ध्यान रखिएगा और meiosis आपको मालूम है कि दो stages में होता है meiosis first and meiosis second तो उसके different stages को यह connect करने के लिए कह रहा है तो आपको इसे connect करना है basically अब देखिए कैसे इसको connect करेंगे इस चीज़ को थोड़ा सा connect करिए एक-एक करके मैं पढ़ रहा हूं और उसको हम लोग देखेंगे पहला है packetine तो packetine कहां से होगा भई packetine की खास बात है कि इसमें crossing over होता है तो इसको crossing over से जोड़ दीजिए ठीक है चलिए दूसरा है आपका metafage first तो metafage first में क्या होगा भई metafage first में chromosome align at equatorial plate metafagic plate पे आ जाएगा chromosome ठीक है next आपका di kinases di kinases का जो special feature है वो है terminalization क्या होता है इसमें terminalization of chiasmeta और last जो बचा वो है gyotene तो definitely जो बचा है वही होगा और gyotene के दौरान क्या होता है basically pairing of homologous chromosome जो ये follow कर रहा होगा वही इसका सही आपसन हो जाएगा तो आप बताइए दोस्तों सही आपसन क्या हो जाएगा इसका सही आपसन हो जाएगा देखिए जो मैंने अभी बताया है वो कहां match कर रहा है वो आपका match कर रहा है पहले ही आपसन में ठीक है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए next question हम लोग discuss करेंगे next question आपके सामने है spindle fiber attach on to spindle fiber कहां attach करता है ध्यान दीजे spindle fiber कहां attach कर रहा है इसकी बात कर रहा है तो spindle fiber जो की क्रोमोजोम को separate करने में मदद करता है वो कहां attach करता है आप लोग बताइए अकसर इसमें confusion हो जाता है बच्चों को और लोगों को लगता है कि spindle fiber centromere से attach होता है तो थोड़ा सा difference समझेए कि centromere और kinetocore में क्या difference है ये देखिए माल लीजे ये एक chromosome है ठीक है तो ये chromosome का जो ये point आप देख रहे हो ये है centromere ये क्या है ये है centromere ठीक है अब इसी centromere पर एक proteinaceous plate like structure पाया जाता है इसे हम बोलते हैं kinetocore इसे हम क्या बोलते हैं kinetocore तो ये जो kinetocore आप देख रहे हैं इसी kinetocore से spindle fiber attach होता है इसी kinetocore से देखो spindle fiber जो blue color का मैं बना रहे हैं ये spindle fiber है इस kinetocore से spindle fiber attach होता है ना कि centromere से ठीक है ये clear होना चाहिए आपको कि centromere से नहीं spindle fiber attach होता है kinetocore से अटेच होता है और ये kinetocore क्या है it is proteinaceous plate-like disc-like structure at centromere of chromosome ठीक है तो इसका सही answer क्या हो जाएगा भाई आपके सामने मैंने बता दिया है तो कहां है आपसन kinetocore of the chromosome D आपसन हो जाएगा ठीक है चलिए next question का हम लोग बात करेंगे आपके सामने screen पे है next question next question है which of the following is not a characteristic feature during mitosis जान दीजे mitosis का feature नहीं है ये बात कह रहा है ठीक है तो भाई mitosis में क्या नहीं होता है तो आप बताइए क्या होगा तो chromosome movement तो होगा भाई spindle fiber उसको separate करता है chromosome तो chromosome का movement तो होगा spindle fiber भी बनेगा ही बनेगा disappearance of nucleus भी होता है synapsis एक देखिए phenomena है जो generally आपका mitosis में नहीं होता है ये जो synapsis phenomena है ये synapsis किसमें होता है ये synapsis होता है meiosis में किसमें होता है meiosis में होता है जो की crossing over में मदद करता है तो इसलिए ये mitosis का feature नहीं है इसलिए सही answer synapsis हो जाएगा चलिए next question की बात करेंगे हम लोग next question आपके सामने है in meiosis in meiosis crossing over is initiated at meiosis की बात कर रहा है ध्यान दीजे तो meiosis में crossing over किस stage में होता है तो meiosis में देखिए जो main stages है तो आपको इतना तो याद होगा ही कि meiosis जो है ये meiosis में कुल पाँच stages होते हैं सबसे पहले क्या होता है leptotene फिर होता है gigotene फिर होता है packetine फिर होता है diplotene और फिर होता है diokinesis मैंने start form में लिखा है leptotene, gigotene, packetine, diplotene and diokinesis ठीक है जिसमें crossing over phenomena जो है actually initiate होता है वो packetine में होता है ये बहुत बार सवाल पूछा जाता है तो crossing over phenomena कब initiate होता है भाई packetine में कब होता है packetine stage में ये initiate होता है तो आपका answer क्या हो जाएगा आपका answer हो जाएगा packetine ठीक है c option सही है चलिए next question की बात करेंगे हम दो arrange the following events of meiosis in correct sequence दो word पे आप focus करेंगे meiosis के steps को आपको correct sequence में arrange करना है ठीक है तो भाई इसमें क्या-क्या चार इवेंट्स लिखा है crossing over synapses terminalization of kiazmeta और disappearance of nucleolus ठीक है तो चलिए इसका क्या हो जाएगा भाई correct sequence तो इसका correct sequence जो होगा आपको समझना है जो सबसे पहला काम होगा वो होगा synapsis सबसे पहला काम क्या होगा यानि एक number पर आपका हो जाएगा synapsis दोनों homologous chromystome की pairing होती है उसी को हम synapsis के जाना भाई होता है synapsis के बाद होता है crossing over तोकि synapsis crossing over के लिए ही होता है और crossing over जब हो गया तो crossing over के बाद क्या होगा Terminalization होगा और finally Terminalization के बाद जो Nucleolus है वो Disappear हो जाएगा ठीक है तो इसको देखते हैं कौन सा वाला option follow करता है इसको follow कर रहा है आपका इसको follow कर रहा है आपका D option देखे इसलिए इसका सही answer क्या हो जाएगा D हो जाएगा चलिए next question हम लोग देखते हैं next question आपके सामने जो screen पे है वो है is somatic cell ध्यान दीजे somatic cell की बात कर रहे हैं germ cell की बात नहीं कर रहे हैं ठीक है तो is somatic cell just completed yes phase of its cell cycle as compared to gamete of the same species has interesting question है देखिए यहाँ यहाँ दीजे एक तरफ बात कर रहा है gamete की ठीक दूसरी तरफ बात कर रहा है somatic cell की ऐसे आप इसको clarify कर लेंगे तो confusion दूर हो जाएगा इस question में बहुत बच्चों को confusion होता है ठीक तो कह रहा है कि somatic cell that had just completed yes phase ऐसा somatic cell जिसने yes phase complete कर लिया cell cycle का तो gamete के comparison में उसमें क्या change होगा तो पहले gamete में क्या status है देख लें gamete में जो status होता है वो होता है haploid set of chromosome होता है और उस haploid set of chromosome में माल लेते हैं जो total amount of DNA है वो total amount of DNA माल लेजे C है DNA के amount को हम C value से represent करते हैं तो total जो DNA का amount है वो क्या है C है कोई doubt है नहीं चलिए यह हो गया आपका gamete का status यानि इसी के comparison में आपको अब answer बताना है तो number of chromosome N हो गया और total जो amount of DNA उसको हमने क्या माल लिया C माल लिया अब somatic cell में क्या होता है initially somatic cell में जो है यह diploid cell होता है यहीं क्रोमोजोम की संख्या gamete के comparison में क्या है दुगनी है 2N condition है ठीक और जो amount of chromosome है चुकि क्रोमोजोम की संख्या दुगनी है तो amount of DNA है आप देखें gamete में amount of DNA C है लेकिन यहां amount of DNA है वो इस C का दुगना हो जाएगा यहनि 2C हो जाएगा टू C हो जाएगा ठीक है तो अब अगर आप yes phase करा दीजे तो yes phase के बाद क्या होगा कि yes phase में देखें क्या होता है जो DNA है उसका replication होता है replication होता है मतलब amount of जो DNA है वो तो double होता है यहनि amount of DNA जो है वो double हो जाता है यहनि 2C था तो amount of DNA 4C हो गया लेकिन ध्यान रहे without changing the ploidy ploidy में कोई change नहीं है ploidy अब भी 2N है अब भी ploidy क्या है 2N है यहनि ploidy में कोई change नहीं लेकिन amount of DNA जो है 2C से 4C हो गया अंतर सिर्फ क्या होता है समझे कि इस case में chromosome में 1 chromatid होता है जबकि इस case में क्या हो जाता है chromosome में 2 chromatid हो जाता है यहनि number of chromosome यहां क्या है यहां भी 1 है और यहां क्या है यहां भी number of chromosome 1 है लेकिन इस case में DNA का amount अगर 2C है तो यहां उसका दुगना यानि 4C हो जाएगा ठीक है अब यह आपको समझ में आ गया इतना बात समझ में आ गया तो अब देखे गेमुट के comparison में यही तो change हो रहा है तो गेमिट के comparison में जो chromosome की संख्या है वो क्या हो जा रही है दुगनी हो जा रही है यहनि double हो जा रही है लेकिन जो amount of DNA है वो चारगुना हो जा रहा है क्या हो जा रहा है चार गुना हो जा रहा है ठीक है चलिए तो आपका answer क्या हो जाएगा आपका answer हो जाएगा कि twice the number of chromosome and four times the amount of DNA DNA का amount चार गुना हो जाएगा ये question में बहुत confusion होता है इसलिए मैंने clarify कर दिया ठीक है चलिए next question हम लोग देखते हैं next question आपके सामने screen पे है select the correct option select the correct option आपको दो कालम में दिया हुआ है दोनों कालम को आपको मिलाना है ठीक है चलिए तो एक एक करके मिला लेते हैं synapsis align homologous chromosome तो भाई synapsis कब होता है natural है synapsis जाइकोटीन में होता है आपने पढ़ा है दूसरा है synthesis of RNA and protein तो RNA और protein का जो synthesis है वो generally G2 phase में होता है ठीक है next है आपका action of enzyme recombinase recombinase enzyme कम काम करेगा भाई recombinase enzyme मतलब recombination यानि crossing over में और crossing over होता कब है packaging में होता है ठीक है और last option जो है वो है centromere do not separate but chromatids move towards opposite pole तो यह देखिए भाई होता है यह meiosis में और उभी meiosis में meiosis first में होता है और उभी meiosis first में कब होता है anaphage first में जहाँ centromere जो है वो separate नहीं करता है ठीक है लेकिन chromatids जो है वो opposite pole पे move कर जाते है यानि देखिए generally anaphage one में क्या होता है इस तरीके से chromosome जो pairing करके metafagic plate पे आये थे दो अलग-अलग तरह है के chromosome जो homologous chromosome थे देखिए अलग-अलग color से बना दे रहा हूं है जिससे आपको clarify रहे तो यह देखिए pairs की रूप में metafagic plate पे आए अब spindle fiber जो है यह anaphage में spindle fiber इसको इधर कीचेगा और इसको इधर कीचेगा और finally जो है chromosome का कोई separation centromere नहीं separate हो रहा देखो बस यह जो chromosome है एक इधर पहुँच जाएगा और यह नीला वाला इधर पहुँच जाएगा यानि इस दोरान centromere नहीं separate कर रहा है सिर्फ क्या separate कर रहा है chromatids जो हैं यह chromatids move कर जा रहे हैं ठीक है तो यह आपका एनफेज first हो जाएगा ठीक है चलिए तो इसका सही option क्या हो जाएगा भाई इसका सही option हो जाएगा आपके सामने कौन सावल option सही है आप ध्यान दीजे जो अभी मैंने बताया है उसको अगर pair करेंगे तो आपका d option हो जाएगा ठीक है चलिए next question अब हम लोग बात करेंगे next question आपके सामने है during which phase या phages of cell cycle cell cycle के phase की बात कर रहा है amount of dna in a cell remains 4c amount of dna 4c है if the initial amount is donated by 2c अगर initial 2c है तो amount जो है क्या हो जाएगा 4c हो जाएगा कब होगा तो मैंने बताया है yes phase में amount तो दुगना होता है लेकिन ploidy में कोई change नहीं होता है तो यह कब होगा अब बताये सोच करके g1 में तो होगा नहीं synthesis जो हो रही है dna का replication वो कब हो रहा है yes phase में हो रहा है यह यह के बाद आपका g2 में होगा और yum में होगा यह situation तो इसका सही option देखे क्या होता ग0 और g1 तो नहीं होगा ठीक है यह possible नहीं है फिर आपका जो दूसरा option interesting है इसमें yes तो हो सकता लेकिन g1 है इसलिए यह भी नहीं होगा g2 only g2 और यहां लिख रहा है g2 यहां देखिए यह दो option interesting है only g2 और g2 एन यम तो आप बताये कौन सा जादे appropriate answer है क्या होगा आपका answer सोचके बताये यह interesting question है ठीक है फोर सी जो condition है amount of dna का वो g2 में होगा या g2 और यम बोथ की बात कर रहा है तो amount of dna यह देखें कि यहां यह थोड़ा ambiguous है question ज्यान देने वाली बात है अगर यह यम फेज complete हो जाएगा यम फेज क्या हो जाएगा complete तब तो amount of जो dna है वो foresee नहीं होगा ठीक है लेकिन अगर यम फेज complete नहीं है तब यह हो सकता है तो यहां चुकिए ambiguity है इसलिए जादे appropriate answer हम क्या करेंगे only g2 करेंगे ठीक है ambiguity है इसलिए हम g2 कर रहे हैं clear cut information होता after completion of ym अगर कहता तब तो definitely after completion of ym 4c condition नहीं होगी ठीक है तो इसका only g2 phase हो जाएगा चलिए next question हम लोग देखते है इन yes phase of the cell cycle yes phase में क्या हो रहा है तो amount of dna doubles in each cell amount of dna remains same the chromosome number increased amount of dna is reduced to half तो यहां तो पहला option हो जाएगा amount of dna double कर जाएगा without changing in ploidy जिसका discussion नहीं किया लेकिन आप जानते रहिए yes phase में amount of dna यह double हो जाता है बिना ploidy change किये यानि आप सोचिए कि अगर यन है applied है और उसमें amount of dna अगर c है तो after yes जो होगा after yes phase है आपके सामने चलिए हम दो question number 13 की बात कर रहे थे ना तो अगर amount of अगर मा लिजए क्रोमोजोम की संख्या यन है और उसमें amount अगर c है तो yes के बाद क्या होगा yes के बाद यह जो क्रोमोजोम की संख्या है वो यन ही होगी लेकिन यह जो c था यह c to c हो जाएगा क्योंकि dna का replication हुगा है तो बिना ploidy change कि है हैपलाइड का देखिए यहाँ भी हैपलाइड यहाँ भी हैपलाइड तो हैपलाइड का हैपलाइड ही है लेकिन जो amount of dna है वो c से 2c हो गया जबकि ploidy n से n ही है तो बिना ploidy बदले amount of dna है वो double कर जाता है ठीक है तो इसको ध्यान रखिए का बहुत भार यह तरह का सवा पूछा हुआ है चलिए next question हम लोग करेंगे discuss next question आपके सामने है a stage a stage in cell division is shown in the figure select the answer which give correct identification of the stage with its characteristic तो यह देखिए आपके सामने एक diagram दिया है उस diagram के correlation में पूछ रहा है कि कौन best explain कर रहा है इसको ठीक है तो basically आप देखिए यहाँ पर दोनों तरफ आल्मोस्ट nucleus का formation हो गया है यह दिखिए दोनों तरफ nucleus का formation हो गया है यह ध्यान देने वाली बात है तो जो कि दोनों तरफ nucleus का formation हो गया है और यहाँ group भी बन चुका है आप देखिए animal cell है तो यह आपका group भी बन चुका है यानि यह represent कर रहा है telophage को जहां nuclear envelop reform and Golgi complex reform that is telophage is what it is reverse of prophage ठीक है तो इसलिए इस cancer क्या हो जाएगा telophage चलिए next question की बात करेंगे हम लोग next question आपके सामने है during meiosis first during meiosis first की बात देखों लोग कर रहे है the chromosome start pairing at तो वही chromosome की homologous pairing meiosis first में कब होती है मैंने बताया है synapsis कब होती है बताइए synapsis जाइगोटीन में होती है ठीक है पैकेटीन में क्या होता है crossing over होता है और diplotीन में क्या होता है तो यह diplotीन में basically prominent आपको कियाजमेटा दिखता है ठीक है और dikenesis में finally जो है chromosome अलग हो जाता है यह टर्मिनलाइजेशन हो जाता है ठीक तो basically जो chromosome की pairing होती है जिसे हम synapsis कहते हैं वो आपका जाइगोटीन में होता है कहा होता है जाइगोटीन में होता है ठीक है चलिए तो इस question के answer को आपने अबराइस कर लीजिए ठीक चलिए next question लोग देखते है next question आपके सामने है during the metaphase stage of mitosis spindle fiber attached to chromosome at बता चुके हैं kinetocore तो कहा है भाई kinetocore यही आपका option हो जाएगा ठीक है चलिए next question अब हम लोग देखेंगे next question आपके सामने है a stage of mitosis is shown in the diagram which stage is it and what are its characteristic feature stage दिया हुआ है देखें diagram में आगे जिसको कह रहा है कि यह किस stage को represent कर रहा है diagram में ठीक है तो यह देखेंगे आपके सामने यह के सामने diagram है तो इस diagram में आपको बहुत clearly एक चीज़ दिख रहा है कि सारे कि सारे chromosome जो है वो equatorial plate पे हैं कहा है equatorial plate पे और यह equatorial plate में कब आते हैं metafage में आते हैं तो देख लेते हैं इसका answer हो जाएगा मेटाफेज अब देखें यहाँ metafage में दो बार लिखा metafage तो metafage में exactly सही वाला option क्या होगा उसके लिए आपको पढ़ना होगा तो spindle fiber attached with kineto core ये तो ठीक है centromere split ये नहीं होगा वह splitting नहीं होगी इसलिए गलत हो जाएगा यहाँ देखें chromosome moved to spindle equator ठीक है chromosome made up of two sister chromatids ये ही आपका सही हो जाएगा ठीक है क्योंकि देखिए इस दोरान आपका जो chromosome है two sister chromatids से बना हुआ है और इसके kineto core से क्या attached है इसके kineto core से attached है spindle fiber ठीक है चलिए नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं हम लोग नेक्स्ट कोस्चन आपके सामने है during gamete formation की बात कर रहा देखो gamete formation the enzyme recombinates participate during तो भाई recombinates मतलब crossing over में मदद करेगा recombination में मदद करेगा तो recombination कब होता भाई recombination यानि crossing over होता है pro phase first के packaging stage में pro phase first के packaging stage को बहुत पूछता है ये भी सवाल तो याद रखिएगा ठीक है तो pro phase first के packaging stage में आपका recombination या crossing over होगा clear है जो responsible होता है variation के लिए ठीक चलिए next question की बात हम लोग करेंगे आपके सामने next question जो है वो है कि the given figure the given figure is representation of a certain event at particular stage of a type of cell division which is this stage आप यहाँ देखिए ध्यान तो यहाँ exchange of genetic material हो रहा है हो रहा है exchange of genetic material आप देखिए इस काले वाले क्रोमोजोम का हिस्सा सफेद वाले के साथ आ गया और सफेद वाले क्रोमोजोम का हिस्सा काले वाले के साथ आ गया यानि अदला बदली हो गई क्या हो गई अदला बदली तो exchange of genetic material between two non-sister chromatids of homologous chromosome is called crossing over ठीक है तो ये crossing over कब होता है भाई prophage first during meiosis तो इसका सही option क्या हो जाएगा संयोग से आपका पहला ही option सही हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका पहला ही option prophage first during meiosis चलिए next question हम लोग देखते हैं next question आपके सामने है identify the mitotic sorry meotic not mitotic meotic stage in which the homologous chromosomes separate while the sister chromatids remain associated at their centromere भाई देखो क्या कह रहा है कि homologous chromosome तो अलग हो जा रहा है लेकिन sister chromatids अभी भी साथ पाए जा रहे हैं समझ में आया को समझ में आ रहा कि नहीं यह देखिए यह दो यह chromosome है और एक अलग color में आपके सामने बना देता हूँ तो समझना थोड़ा आसान होगा यह देखिए यह एक chromosome है तो दोनों chromosome में अगर ध्यान दीजिए तो यहां से attach होगा spindle fiber क्या attach होगा भाई spindle fiber देखिए spindle इधर इसको खीचेगा इधर इसको खीचेगा तो हर chromosome में अगर ध्यान दो आप तो भई इस chromosome में दो chromatid दोनों को sister chromatid कहेंगे यह दोनों को हम sister chromatid कहेंगे ठीक है तो यह जो दोनों chromosome है यह homologous chromosome है तो यह अलग तो हो जा रहे है homologous chromosome लेकिन sister chromatids में कोई change नहीं हो रहा है यानि आपका एनाफेज फरस्ट में chromosome जो हैं वो homologous chromosomes अलग होते हैं लेकिन sister chromatids का division नहीं होता है और यह division कब होता है यह होता है एनाफेज second में होता है तो यहाँ चुकि यह पूछ रहा है सिर्फ कि किस case में homologous chromosome separate होते हैं लेकिन उनके sister chromatids separate नहीं होते हैं तो उसका जबाब हो जाएगा एनाफेज first ठीक है चलिए तो इसका जबाब क्या हो जाएगा भई एनाफेज first हो जाएगा यानि इस दोरान आपके जो homologous chromosome से वो तो separate हो रहे हैं लेकिन sister chromatids जो है वो separate नहीं हो रहे हैं ठीक है चलिए next question हम लोग बात करेंगे next question आपके सामने screen पे है select the correct option देखो correct option आपको बताना है with respect to mitosis बताना है तो जल्दी से हम लोग पढ़ ले रहे हैं क्या क्या है chromatids separate but remain in the center of the cell in anaphase तो यह तो गलत है कहां center में रहेगा दोनों दोनों पोल पे चला जाता है ठीक है इसमें तो कोई doubt नहीं होना चाहिए ठीक दूसरा कह रहा है कि chromatid start moving towards opposite pole ठीक है सही है लेकिन टीलोफेज में थोड़ still visible at the end of prophase यह कहां बचता भाई यह तो disappear हो जाता है ठीक है गौलगी complex endoplasmic reticulumar is still visible at the end of prophase prophase के end तक यह disappear हो जाता है तो यह भी क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा ठीक है तो अब बचा जो D option वो सही होना चाहिए देख लेते हैं D option क्या है भाई तो D option जो आपके सामने है व long equatorial plate तो by equatorial plate पे chromosome आते हैं metafage में metafagic plate तो metafage में यह D वाला option सही हो जाएगा ठीक है चलिए next question की बात हम लोग करेंगे आपके सामने next question है screen पे next question है at metafage metafage chromosome are attached to the spindle fiber spindle fiber से chromosome कैसे attached होते हैं बहुत बार पूछा है वाई यह सवाल यह तो कुछ जादे ही पूछा है इस cancer kineto core हो जाए का हम लोग discuss कर चुके हैं दिबारा detail करने की ज़रत नहीं है next question है during mitosis during mitosis is endoplasmic reticulum and nucleolus begin to disappear यह यह पूछा ध्यान रहे कब disappear हो रहा कब यह गायब हो रहा है तो कब गायब होता भाई यह प्रोफेज के सुरुवाती दौर में ही यह गायब हो जाता है endoplasmic reticulum nucleolus जो है प्रोफेज के सुरुवाती दौर में गायब हो जाता है क्योंकि nuclear membrane गायब होना होता है nuclear membrane गायब होता है इसलिए endoplasmic reticulum और nucleolus भी disappear हो जाता है चलिए next question हम लोग बात करेंगे next question आपके सामने है which stage of the cell division do the following figure A and B represent A और B कह रहा है कि किस steels को represent कर रहा है तो A में देखो क्या हो रहा है A में भाई यह दोनों chromosome दोनों pole पे चले गए यानि separate हो गए मतलब यह represent कर रहा है एन आफेज को किसको represent कर रहा है यह represent कर रहा है एन आफेज को ठीक है और इस phase में देखिए क्या हो रहा है इसमें जो आपका centriol है वो सिर्फ divide किया है लेकिन आपका nucleus अभी भी एक ही है यानि centriol divide करके दोनों pole पे जा रहा धीरे धीरे यानि यह represent कर रहा प्रो phase को देख इसको represent कर रहा है प्रो phase को represent कर रहा है तो देखते हैं भाई कौन सा option दिया है तो इसका सही option हो जाएगा क्या हो जाएगा अभी मैंने बताया है इसका सही option हो जाएगा आपके सामने late anaphase and pro phase ठीक है चलिए next question देखते हैं हम लोग next question आपके सामने है synapsis occurs bitpin synapsis किसके किसके बीच होता है भाई इस तो synapsis two homologous chromosomes के बीच होता है याद है न सिनापसिस क्या है दो homologous chromosomes जो हैं वो जो एक जैसे होते हैं एक proteinaceous complex के थूँ जिसे हम synaptonimal complex कहते हैं उसके थूँ एक दूसरे के साथ इस तरीके से pair कर लेते हैं इसी को synapsis कहते हैं और इस stage को हम क्या कहते हैं byvalent stage या इसी को बोलते हैं tetrad stage भी बोलते हैं यह बहुत सवाल पूछता है इसी को byvalent या tetrad stage बोलते हैं और यह जो दिखर आपको इसे हम बोलते हैं synaptonimal complex synaptonimal complex भी पोलते हैं ठीक है चलिए तो भाइस का सही option synapsis of course between two homologous chromosome चलिए next question देखते हैं लोग next question आपके सामने है कि given below is a schematic breakup of the phases or stages of cell cycle, cell cycle के stages को बनाया है which of the following is the correct indication अब इसमें correct indication है तो इसमें कुछ-कुछ लिखा A, B, C, D ये क्या represent कर रहा है तो चलो हम लोग ऐसे ही देख लेते हैं क्या-क्या है तो ये देखो ये जो main यहां से ले करके ये जो stage है ये जो maximum 95% contribute कर रहा है ये हो गया interface ठीक तो interface में पहले हो गया G1 फिर हुआ yes और फिर हुआ G2 येनि D क्या represent कर रहा है D represent कर रहा है yes phase को ठीक है कोई दिखकत अब जब interface complete हो गया तो interface के बाद क्या होगा yum phase होगा ये ये represent कर रहा है क्या yum phase को represent कर रहा है ठीक अब ये जो yum phase है इसमें कुल चार stages होंगे चार stages में क्या होगा पहले पहले होगा प्रोफेज फिर होगा मेटाफेज फिर होगा एनाफेज फिर होगा टीलोफेज तो ये जो B है ये क्या represent कर रहा है ये B represent कर रहा है एनाफेज ठीक है और finally जब टीलोफेज यानि nucleus division हो गया karyokinesis हो गया तो होगा cytokinesis यानि C क्या represent कर रहा है cytokinesis represent कर रहा है ठीक है तो देखते हैं भाई इसका correct matching किसमे है तो इसका correct matching हम लोग देखने की कोशिस करते है तो correct matching देखेए कौन सा वाला है correct match कर रहा है तो इसका correct matching C का दे रहा है karyokinesis तो गलब दे रहा है केरियो कानेसिस नहीं साइटो कानेसिस होगा दी का दे रहा है सिंथेटिक फेज यानि यस फेज तो यही वाला आपका आपसन सही हो जाएगा ठीक है कुछ भी और चेंज होता तो आप कर लेते को आपने सारे पॉइंट्स को देख लिया नेकस्ट कॉस्चन देखे नेकस्ट कॉस्चन आपके सामने है At what stage of cell cycle are histone proteins synthesisized in a eukaryotic cell eukaryotic cell में कह रहा है cell cycle के eukaryotic cell में cell cycle के किस stage में histone प्रोटीन synthesize होता है तो histone protein बेसिकली जो kromosome बनाने में या DNA के सूपर क्वाइलिंग में मदद करता है ये किस stage में होता है तो ये आपका during yes phase ही हो जाता है जिस दौरान DNA का application होता है उसी दौरान ये जो सूपर क्वाइलिंग वाले protein है histone proteins वो भी बन जाते हैं क्योंकि pro phase में condensation करना होता है तो अगर बना नहीं होगा histone तो condensation कैसे होगा इसलिए yes phase के दौरान ही histone protein भी बन जाता है ठीक है चलिए next question हम लोग देखते है next question आपके सामने है in the somatic cell cycle in the somatic cell cycle what happens somatic cell cycle बात कर रहा ध्यान देखो तो somatic cell cycle में क्या होगा ये पूछ रहा है तो पहला दे रहा है कि in g1 phase dna content is double ये तो गलत हो गया भई ये तो yes में होता है दूसरा है dna replication takes place in yes phase यही सही हो जाएगा फिर भी बाकी आपसंदेख लेते हैं start interface is followed by lung ये तो गलत है भई interface 95% contribute करता है तो ये भी गलत है g2 phase follow mitotic phase g2 phase follows mitotic phase तो देखो यहां पर ये जो आपसंदेख दिया हुआ है g2 phase follow the mitotic phase ये सही हो सकता है लेकिन ध्यान रहे चुकि g2 phase के बाद mitotic ही नहीं meiosis भी तो हो सकता है तो उसके लिए generally yum phase टर्म देना चाहिए चुकि mitotic phase सीदे लिक रहा है इसलिए ये जादे अप्रोप्रियेट नहीं इससे जादे अप्रोप्रियेट आपसंद क्या है कि DNA replication takes place in yes phase तो आपका दी वाला आपसंद जादे सही होगा ठीक है वरना सही तो g2 phase follow mitotic phase यानि yum phase अगर है तो वो भी सही हो सकता है चलिए next question हम लोग देखते हैं next question आपके सामने है if you are provided with root tip root tip दे रहे हैं हम ध्यान रखो onion का in your class and are asked to count the chromosomes और हमें उस root cell में chromosome की संख्या गिनना है ठीक है तो which of the following stage can you most conveniently look into तो आप जानते रहिए कि generally chromosome की जो visibility है वो सबसे अच्छी होती metaphage में तो metaphage में ही हम chromosome की संख्या को आसानी से गिन सकते हैं क्योंकि सारे chromosomes एक line से metaphagic plate पे आके रहते हैं ठीक है सारे chromosomes एक line से metaphagic plate पे इस तरीके से पाए जाते हैं इसलिए metaphage में chromosome की visibility सबसे अच्छी होती है जैसे बिल्कुल समझी कि जैसे playground और prayer ground सोचिए तो prayer के समय सारे बच्चे एक line से arranged होते हैं कि नहीं तो उस समय उनको count करना या playground में सब इधर टीटर विधर घूम रहे हैं खेल रहे हैं दोड़ रहे हैं तो कब ज़्यादे अच्छा visibility होगा जब वो एक line से arranged है तो एक line से chromosome arranged होते हैं मेटाफेज में इसलिए मेटाफेज में visibility chromosome की सबसे अच्छी होती है next question देखिए next question आपके सामने है screen पे which आपके सामने next question देखिए which one of the following proceeds reformation of nuclear envelope during young phase of cell cycle कह रहा है कि भाई young phase जो cell cycle है उस दौरान which precedes reformation ठीक which precedes reformation तो इसका answer देखिए क्या होगा भाई precedes मतलब after formation of nuclear envelope क्या हो रहा है ठीक है तो after formation of nuclear envelope basically क्या होगा formation of contractile ring and formation of fragmoplast होगा ठीक है जिससे कि तीलो फेज में karyokinesis complete हो जाए और दो proper nucleus का formation हो जाए जिससे कि आपका cytokinesis या cell division आसानी से हो पाए बाकी आपसंस भी देख लेते हैं हम लोग यहां के रहा है decondensation from chromosome and reassembly of nuclear lamina तो यह गलत हो जाएगा transcription from chromosomes and reassembly of nuclear transcription नहीं होगा formation of contractile ring and transcription form chromosome नहीं होगा formation of contractile ring and formation of fragmoplast यह इसका better option होगा ठीक है यह हम फेज चलिए तो आपका इसका सही answer हो जाएगा C ठीक है चलिए next question लोग देखते हैं आपके सामने screen पे next question जो है वो है mitotic spindle is mainly composed of which protein mitotic spindle पूछ रहा है mitotic spindle is mainly made up of basically spindle fibers जो होते हैं वो tubulin के बने होते हैं किसके बने होते हैं spindle fibers they are made up of tubulin ठीक है तो अब यह जो tubulin है ध्यान दे अगर तो tubulin में भी यह generally चुकिए spindle fibers chromosome के movement में मदद करना है और chromosome के movement में दो दर हैंके basically proteins involved होते हैं that is actin and myosin दोनों इसलिए इसका क्या हो जाएगा option ectomyosin क्या हो जाएगा ectomyosin सही answer हो जाएगा ठीक है अगर tubulin दिया होता तो इसका answer tubulin होता चलिए next question देखते हैं best material for study of mitosis mitosis की study करना आपको laboratory में तो आप भाई क्या लेंगे mitosis मतलब आपको कासा division कराना है equatorial division equatorial division somatic cell में होगा somatic cell कोई meristematic tissue ले लेते हैं जो somatic है gamete formation जहां नहीं हो रहा है तो root tip मेरे ख्याल से आप देखिए यह somatic cell हो गया जहां बहुत तेजी से cell का division होता है तो root tip का हम इस्तमाल करेंगे mitosis की study के लिए लेकिन वहीं अगर miosis की study करनी होती तो हम क्या लेते तब हमें enter लेते तो यह जानते रहिए आप next देखिए आपका question आपके सामने है spindle fiber unite which structure of chromosome तो फिर से वहीं सवाल पूछ लिए spindle fiber कहां attach होता chromosome के कहां attach होता भई kineto core कहां होता है kineto core कई बार यह सवाल पूछा हुआ है तो याद कर लिजे kineto core क्या होता है chromosome पर जो यह chromatid है इस chromatid पर पाया जाने वाला plate like, disc like structure proteinaceous structure को हम kineto core कहते हैं ठीक है चलिए next question की बात हम बुक करेंगे next question आपके सामने जो है in which stage of cell cycle in which stage of cell cycle DNA replication ओकर से तो बहुत आसान सवाल है yes phase में होता है ठीक है चलिए next question आपका है कि microtubules is involved in the to microtubules किसमें involved होगा भई microtubules किसमें involved होगा spindle formation और spindle formation कब होता है cell division में ठीक है तो यह आपका answer cell division हो जाएगा next question आपका सामने है कि how many mitotic divisions are needed for single cell to make 128 cell कितने mitosis चाहिए 128 cell एक cell से बनाने के लिए तो simple है इसको थोड़ा सा calculate कर लिए simple logic लगाना कोई दिमाग नहीं लगाना है आपको एक से लह मान लिजे तो एक से दो होगा फिर दो से चार होगा फिर चार से आठ होगा आठ से 16 होगा ठीक फिर 16 से 32 होगा फिर 32 से 64 होगा और फिर 64 से 128 कितने होगए भाई माई टॉस्यस गिनिए 1 2 3 4 5 6 और फाइनली 7 यहीं सही आंसर क्या हो जाएगा इसका 7 ठीक है चलिए इसका सही आंसर हो गया 7 नेक्स्ट कोस्चन देखिए आपका नेक्स्ट कोस्चन है During cell division in apical meristem the nuclear membrane appears in nuclear membrane appears in तो cell division के दोरान nuclear membrane कब भाई reappear होता है बताइए तो telophage जो की prophage का उल्टा होता reverse of prophage तो prophage में nuclear membrane गयब हुआ था तो telophage में nuclear membrane क्या हो जाएगा reappear हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कोस्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पे है नेक्स्ट कोस्चन है When parental and maternal chromosome change their material with each other in cell division भाई exchange of genetic material exchange of genetic material क्या कहते है exchange of genetic material between two non-sister chromatids of homologous chromosome is called crossing over this is responsible for recombination variation तो इसका जवाब हो जाएगा crossing over ठीक है चलिए नेक्स सवाल हम लोग देखते है नेक्स्ट कोस्चन आपके सामने है Which typical stage is known for DNA replication? आसान सवाल है कई बार पूछा है या स्फेज हो जाएगा इसका answer ठीक है चलिए नेक्स्ट कोस्चन आपके सामने screen पे है in a somatic cell cycle DNA synthesis takes place in कह रहा है somatic cell cycle में DNA की जो synthesis है वो कहां होती है? फिर से आसान वाल सवाल पूछ लिया या स्फेज होगा इसका answer बहुत पूछा है या सवाल याद कर लीजेगा फिल्कुल ठीक से या स्फेज में DNA का replication भी हो रहा और उसी दौरान histone protein भी बन रहा है जो कि chromosome के superquiling में मदद करता है चलिए नेक्स्ट कोस्चन हम लोग देखते हैं which of the following represents the best stage to view the shape, size and number अभी कर चुके वाला question metaphase होगा ठीक है? चलिए next question हम लोग देखते हैं next question आपके सामने है which statement best explained the evolutionary advantage of meiosis meiosis का evolutionary advantage क्या? तो भई meiosis का evolutionary advantage है कि meiosis कास करता है variation क्या कास करता है? variation और meiosis में जो variation होता है किसकी वज़ा से होता है? यह होता है due to crossing over यह होता है due to crossing over या recombination ठीक है? तो आपसन में देखते हैं पहला है meiosis is necessary for sexual reproduction दूसरा आपसन देखते हैं हम लोग दूसरा है genetic recombination are possible from generation to generation ठीक है? तो यह जो genetic recombination are possible from generation to generation यही इसका evolutionary significance है genetic recombination यही crossing over and crossing over possible from generation to generation यही meiosis की वज़े से जो crossing over होता generation after generation यही recombination के लिए responsible है यही variation के लिए responsible है इसलिए यही evolution में helpful है ठीक है? चलिए next question हम लोग बात करेंगे next question आपके सामने है screen पे meiosis second की बात कर रहा है ध्यान देना meiosis second performs तो meiosis second में क्या होता है बात कर रहा है तो separation of sex chromosome ऐसा कुछ नहीं है synthesis of DNA and centromere नहीं कोई synthesis DNA की नहीं होती इस दोरान separation of homologous chromosome homologous chromosome तो आपका पहले meiosis first में ही separate हो जाता है तो बचा separation of chromatid यहीं हो जाएगा ठीक है चलिए next question आपके सामने है number of chromatids at metaphase is number of chromatids at metaphase is तो भई chromatids metaphase में कितने होंगे सोच के बताओ number of chromatids at metaphase is अभी थोड़ा से ambiguous question हो गया ठीक है यहाँ होना चाहिए number of chromatids in each chromosome at metaphase होना चाहिए क्या होना चाहिए यहाँ उपर मेरे क्याल से यहाँ होना चाहिए in each chromosome हर chromosome में metaphase में हर chromosome में कितने chromatids होंगे तब आपका जबाब क्या हो जाएगा two each in mitosis and meiosis ठीक है तो चाहिए mitosis हो mitosis में अगर आप देखिए तो metaphase में इस तरीके से दो sister chromatids होते हैं यानि two और meiosis में भी अगर हम ध्यान दे तो भाई meiosis में metaphase first देखो यहाँ सिर्फ metaphase लिखा है अब यहाँ metaphase first अगर है तो chromosome में भले homologous chromosome है भले homologous chromosome है लेकिन हर chromosome में कितने हैं दो ही तो हैं chromatid और अगर मालो meiosis metaphase second हो जाए यानि meiosis का metaphase second हो जाए तो वहाँ भी यही situation होगी यानि हर case में chromosome में कितने chromatid एक chromosome में दो ही chromatid है ठीक है तो यहाँ होना चाहिए number of chromatids in each chromosome at metaphases to each in mitosis and meiosis यही सही जबाब हो जाएगा इसमें अक्सर लोग confuse कर जाते हैं तो इसको चार गिन लेते हैं तो भई in each chromosome पूछ रहा है तो एक chromosome गोगा ना यह एक chromosome यह तो इसमें दो और एक chromosome यह तो इसमें दो यानि हर chromosome में दो ही chromatid होंगे ठीक next देखिए question आपके सामने है next question है mitotic anaphase differs from metaphase mitotic anaphase differs from metaphase in possessing किसमें difference है यह पूछ रहा है in possessing तो क्या हो जाएगा भई mitotic anaphase differs from metaphase in possessing same number of chromosome and same number of chromatids तो यह बताइए यह गलत होगा फिए metaphase और anaphase में difference पूछ रहा है जान दीजिए तो anaphase में chromosome का बटवारा हो जाता है ना आदा उदर आदा इदर next है half number of chromosome and half the number of chromatids तो chromosome की संख्या जो है वो आधी नहीं होती माइटोसिस में chromatids की संख्या आधी होती है chromosome की संख्या तो वह ही होगी ठीक है तो यहां देखिए जो chromosome हैं उनकी संख्या mitotic है तो प्लाइडी में कोई संख्या में कोई अंतर नहीं है रेकिन वह होगा metaphage में इस तरीके से होता है और anaphage में इस तरीके से हो जाता है यादी एक क्रोमोसोम के पास स्रफ 1 chromatids है जबकि metafage में क्रोमोसोम के पास 2 chromatids आधा रेफ़ानी है ठीक है कौन सा option सही है भाई देख लेते हैं तो आपका next option है half the number of chromosome and same the number of chromatids यह भी नहीं होगा next is same number of chromosome संख्या नहीं बदला chromosome का लेकिन number of chromatids आधा होगा यही हो जाएगा यह देखिए यह situation था ना metafage में इधर से spindle fiber खीचा तो एक इधर हो गया और एक इधर हो गया तो chromosome की संख्या जो है अप चुक्कि αυτόKY enough age में एक इधर सेर में चला गया एक chromosome और दूसरा उधर संख्या तो एक ही रही लेकिन chromatids यहां देखिए एक chromatids में दो chromatids था यहां एक chromatids में एक ही chromatids तो कर्मेटिर की संक्या क्या हो गई? आधी हो गई चलिए, next question हम लोग देखेंगे next question है in meiosis in meiosis the daughter cell differ from parent cell as well as among themselves due to parent cell, daughter cell और आपस में भी क्यों अंतर होता है तो क्यों अंतर होता है? यह एक phenomena है हम लोग जानते हैं वो एक phenomena क्या है? crossing over ठीक है? और उस crossing over में basically क्या होता है? independent assignment होता है, कोई fix नहीं है कि किसके बीच crossing over और क्या pattern crossing over का होगा, exchange कौन से वाले हिस्से में compulsory और कौन से में नहीं होगा तो पहली बात कि crossing over में जो assignment होता है, जो homologous pair का वो independent assignment कोई भी chromosome, homologous chromosome आपस में आके दो homologous chromosome इंडिपेंडेंट भी aside करते हैं, और दूसरा उनका segregation होता है, वो भी independent होता है, और crossing over में exchange तो होता ही है, तो आपका option क्या हो जाएगा है? segregation independent assignment and crossing over ठीक है? यानि अगर खाली segregation हो और सिर्फ crossing over हो, independent assignment ना हो, independent assignment मतलब कोई किसी के साथ जा सकता है, ठीक है? जिसे mendelion sentence में हम लोग पढ़ा था है, हम लोगों ने तो जिसे red के साथ आपका टाल हो सकता है और red के साथ dwarf भी हो सकता है, ठीक है? तो ये एक independent assignment का example था, तो ये आपको समझना है कि meiosis में daughter cell और parent cell, और साथ-साथ वो आपस में भी जो उनमें difference होता है उसके लिए तीन चीज़ है responsible है segregation, independent assignment and crossing over ठीक है? चलिए next question की बात हम लोग करेंगे, next question है आपका, segregation of mendelion factor occurs during, mendelion factor यानि A और A किस दोरान अलग होते हैं, basically तो ये enough is one में अलग हो जाते हैं, homologous chromosomes, ये देखिए माल लीजे, इधर A है तो इधर भी A हो जाएगा यही तो है, और इसका homologous chromosome अगर माल ने ये हो गया, इसका homologous chromosome इसके पास, माल लो small A, small A है, तो अब ये आपस में ऐसे syneptonimal complex होता है इधर से ये spindle fiber खीच रहा है, इधर से ये spindle fiber खीच रहा है तो A, capital A और small A का जो separation है यानि reduction जो है, वो anaphage first में ही हो जाता है anaphage first में ही हो जाता है तो इसका answer क्या हो जाएगा anaphage first, ठीक है चलिए, next और last question है इसका, वो है meiosis is reductional division, meiosis first is reductional division, while meiosis second is equatorial division और occasional division, तो भाई, meiosis first में ही ploidy यादी हो जाती है meiosis second तो बिलकुल mitosis जैसा होता है तो इसका answer क्या हो जाएगा भाई, ऐसा इसलिए होता है due to pairing of homologous chromo में तो गलत है, due to crossing over ये भी गलत है, due to separation of chromatids चुकि chromatids जो होते हैं वो separate कर जाते हैं meiosis second में, ठीक है यानि meiosis first में यह देखे, meiosis first में यह माल लीजे जो homologous chromosome है एक को green से हम बना देते हैं ठीक, तो ये दोनो separate होते हैं meiosis first में और meiosis second में क्या होता देखो meiosis second में हम सिर्फ एक chromosome separate होगे तो खली ये वाला नीला वाला एक में जाएगा हरा वाला एक में जाएगा तो अब ये जो नीला वाला है इसमें further separation होगा meiosis second में और further separation होगा तो ये ये अलग हो गया और ये अलग हो गया ठीक है तो आपका finally इसका option क्या हो जाएगा, कौन सा option सही है इसका सही है separation of chromatids ठीक, तो इस तरीके से आपका cell division chapter complete हो गया, ये chapter बड़ा नहीं था और मुझे लगता है कि ये chapter scoring भी है ये chapter क्या है scoring भी है, तो इसलिए आप लोग इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा और बिना समय गवाए हुए अब आप लोग next chapter के लिए काम करिएगा जो schedule में दिया गया है, ठीक है तो cell cycle और cell division के बाद जो next chapter है मुझे लगता है वो plant physiology सुरू होगा क्या सुरू होगा? plant physiology सुरू होगा तो आप लोग, बच्चों, प्लीज plant physiology के questions साल्व कर लीजेगा और जो भी questions नहीं आएंगे वो मैं proper discuss करूंगा और उस discussion को देख करके आप आसानी से सारे questions को समझ लीजेगा अगर फिर भी नहीं समझ में आता है तो आप मेरे personal number पे SMS करके personal number पे WhatsApp करके या मुझे phone करके आप जो भी doubt है उस doubt को clear हो सकते हैं clear कर सकते हैं so please आप लोग ये जितने भी question दिये जा रहे हैं इसको अच्छे से solve करिएगा यही मेरा आप से कह सकते हैं request है या आपके फाइदे के लिए है मेरे फाइदे के लिए नहीं है ठीक है बच्चों तब बच्चों नहीं है